Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP Star Kota. कैसे हैं आप सब? Hoping that all of you are well and taking care of yourself. यार जैसे कि आप सभी जानते हो कि JEE Main 2022 जो है उसका जो पहला अटेम्प्ट है, डेट्स चेंज हो गई हैं, डेट्स आगे की तरफ शिफ्ट हो गई हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्चुअली डिमांड भी कर रहे थे क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स के साथ कई सारी डेट्स क्लैश हो रही थी, तो उसको देखते हुए एग्जाम की डेट्स जो हैं वो शिफ्ट हो गई हैं। तो I think finally students को एक स्लाइट रिलीफ तो मिला होगा, बहुत ज़्यादा postponement नहीं हुआ लेकिन स्लाइट रिलीफ तो आपको मिल ही गया होगा। और अब इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा JEE Main 2022 पे, वो हम बात करेंगे और आपको किस तरीके से अभी प्रिपेयर करना चाहिए, क्या सही तरीका है। तो देखिए, सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूँ, जो नई डेट्स हैं वो क्लियरली इतना ही न्यूज़ है अभी और कुछ नहीं है ना। 21, 24, 25, 29, फर्स्ट एंड फोर्थ मई, तो अप्रैल में ही एग्जाम होगा और फर्स्ट एंड फोर्थ मई तक भी होगा, यानी स्ट्रेचिंग काफ़ी ज़्यादा होगी। यानी कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जिनका ट्वेंटी फर्स्ट आएगा, कुछ का फोर्थ में आएगा, है ना। कई सोच रहे होंगे कि मेरा फोर्थ में आए तो अच्छा है, लेकिन डिपेंड करता है कि you know her student की रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है, तो आपके लिए कौन सा लकी हो जाए, who knows, right. तो बात अब ऐसी है कि पहले और अब में डिफरेंस ये है कि पहले जो एग्जाम हो रहा था वो लगभग चार पाँच दिन में ऑलमोस्ट ख़त्म हो रहा था, ठीक है, चार पाँच दिन में सारे स्लॉट्स खत्म हो रहे थे। अब यहाँ पे 21 से लेके 4 तक का डिफरेंस आ रहा है, यानी जिन स्टूडेंट्स को अगर टाइम एक्स्ट्रा मिलता है, यानी जिन स्टूडेंट्स का फॉर एग्जांपल फर्स्ट को एग्जाम हो रहा है या फॉर एग्जांपल फोर्थ को हो रहा है, तो 21 के कंपैरिजन में या 24 के कंपैरिजन में उनको 10 दिन एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पेपर का जो लेवल है वो आसान हो जाएगा। भाई अंडरस्टूड सी बात है, नॉर्मली जब गैप इतना दिया जाता है तो पेपर का लेवल में यानी टफनेस में थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। तो जो स्टूडेंट्स फर्स्ट या फोर्थ में को या जितना लेट एग्जाम जिनको मिलेगा, हम नेचुरली एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उसमें पेपर का टफनेस लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। अब यानी आपका जो प्रिपरेशन होना चाहिए वो हर तरह के पेपर के लेवल से होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी JEE Main का कोई कोई पेपर बहुत आसान आ जाता है, कोई कोई काफ़ी अच्छा भी आ जाता है। तो गेट रेडी कि पेपर हो सकता है किसी भी लेवल का आ जाए, राइट। तो गेट रेडी फॉर it. आप सभी एटीपियंस हो और आप सभी को अडेप्टेड रहना है। आप जानते हो कि जो अडेप्ट करता है वही फाइनली सर्वाइव करता है और अच्छा स्कोर करता है। अब उसके बाद डिफिकल्टी लेवल आप जानते हो कि काफ़ी सिग्निफिकेंटली वेरी कर सकता है because of the you know stretching. 21 से 4 होने की वजह से अब वो गैप सिग्निफिकेंट हो गया है। तो अब आपके दिमाग में आता है कि सर सिलेबस कंप्लीशन की अगर हम बात करें तो यार देखो, सिलेबस कंप्लीशन मैंने पहले भी बोला था, लेकिन अब हमें थोड़ा एडिशनल समय मिल गया है। एडिशनल समय मिलने की वजह से हम अपना सिलेबस कंप्लीशन में अभी भी टाइम लगा सकते हैं, यानी अराउंड हम ये मान लीजिए अराउंड इस मंथ के एंड तक हम सिलेबस कंप्लीशन पे फोकस कर सकते हैं। यानी अगर आपकी कोई वीकनेस भी रही है तो इस मंथ एंड तक आप उसको कर लीजिएगा, लेकिन हाँ रिवीजन मॉक टेस्ट नहीं छोड़ना है, ठीक है। ये नहीं कि सिर्फ सिलेबस कंप्लीशन में ही लगे रहो और रिवीजन को पूरा छोड़ दिया, भाई रिवीजन तो करना ही पड़ेगा ना साथ साथ। तो उसके बाद फिर आप कंप्लीटली जो आपके स्ट्रॉन्ग चैप्टर्स हैं या मॉडरेट लेवल के चैप्टर्स हैं उन पे ही लास्ट के ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज फोकस करिए। यानी अगले अपने पास अब एक्स्ट्रा दिन मिल गए हैं सिलेबस कंप्लीशन के, रिवीजन करने के, मॉक टेस्ट देने के। अब देखिए आप सभी जो स्टूडेंट्स हैं, अगर ये सारा का सारा प्लानिंग जो अगले 30-35 दिन का प्लानिंग है, 40 डेज का प्लानिंग है, खुद कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, बहुत बढ़िया है, आप करते रहिए, ठीक है। लेकिन आप सबके लिए एक बहुत अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है, जो एक्स्ट्रा समय मिला है, इस एक्स्ट्रा समय में अगर आप proper every day regularly revise करो, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करो, उसके अलावा टेस्ट, मॉक टेस्ट प्रॉपर दो, और अगर आपको मेंटरशिप एम स्क्वायर भी मिल जाए तो मज़ा ही क्या, तो यार इसका फ़ायदा आप उठा सकते हैं। तो ऐसे जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनको इस तरह के एक कोर्स की रिक्वायरमेंट है जो आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है आपकी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने में, तो गाइज आप RBC 3.0 बैच ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। 30 डेज में आपका पूरा सिलेबस जो है वो रिवाइज करा दिया जाएगा along with the most expected questions. इसमें एक स्पेशल कोड है, एक स्पेशल बेनिफिट है आप सभी के लिए, उसका फायदा जरूर उठाइएगा क्योंकि ये कुछ लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए ही एप्लीकेबल है। ये स्पेशल कोड मैं आपको बता देता हूँ, स्पेशल कोड है JEE 22, JEE 22 का यूज करें और RBC 3.0 में आज ही एनरोल करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप डायरेक्टली एनरोल कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी आपके दिमाग में फिर भी रहती है तो ये हमारी सपोर्ट टीम का व्हाट्सएप नंबर है, आप डायरेक्टली वहां पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। They will help you with everything. Okay guys, now the next thing is syllabus completion का मैंने बता दिया है। अब बात करते हैं रिवीजन की। रिवीजन के लिए कई सारे तरीके होते हैं। The best way is to make short notes. आप अगर खुद के समरी नोट्स हैंड रिटन बनाते हो ना प्रॉपर, तो उससे क्या होता है कि रिवीजन बहुत ही इंपैक्टफुल हो जाता है। बहुत इंपैक्टफुल रिवीजन हम कर पाते हैं क्योंकि लिख लिख के देखना is the one of the best way. अगर हम पन्नों को ऐसे ही पलटते रहेंगे तो बहुत सारे की पॉइंट्स ना हम मिस कर देंगे, लेकिन इस समय पे की पॉइंट्स अगर मिस करोगे तो कैसे काम चलेगा। की पॉइंट्स तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और लास्ट में एग्जाम से पहले शॉर्ट नोट्स ही आपका साथी होते हैं। तो इस समय आप ड्रॉपर्स भी इनफैक्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं, you know short notes they can make. अगली अगर चीज मैं आपको बताऊं, रिवीजन जो होती है, टाइम बाउंड रिवीजन। देखिए गाइस, टाइम बाउंड प्रैक्टिस के थ्रू रिवीजन करना बहुत अच्छा तरीका है। जैसे मैं बताता हूं, सिर्फ थियोरेटिकल रिवीजन से काम चलता है क्या? कॉन्फिडेंस आता है क्या? बताओ क्या लगता है आपको? नहीं आता ना। सिर्फ शॉर्ट टर्म रिवीजन से काम नहीं चलता है, मतलब शॉर्ट टर्म, सिर्फ थियोरेटिकल रिवीजन से काम नहीं चलता है। तो आपको टाइम बाउंड प्रैक्टिस करनी चाहिए every single day. Time bound practice कहां से करोगे भाई? ये आप ATP star ऐप से फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो या वेबसाइट से फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो। वहां पे आप चैप्टर सेलेक्ट कर सकते हो और अपने चैप्टर का लिमिटेड टाइम भी सेलेक्ट कर सकते हो, क्वेश्चंस भी सेलेक्ट कर सकते हो और वहां से आप टाइम बाउंड प्रैक्टिस कर सकते हो। और प्रैक्टिस से ही आपका रिवीजन होगा। जहां पे आप स्टक होते हो, जिन कंसेप्ट्स में आप स्टक होते हो, उनको आप थियोरेटिकली रिवाइज कर लो। तो रिवीजन में सिर्फ थियोरेटिकल रिवीजन मत करिएगा, उसके अंदर प्रैक्टिस के थ्रू रिवीजन करें तो बहुत अच्छी बात है।
उसके अलावा सॉल्व करने के लिए सबसे अच्छा तरीका यार, जो स्टूडेंट्स आप में से RBC बैच में है या ATP star के किसी बैच में है, उनके लिए जो सीपीपी उनको मिलती है, डीपीपी मिलती है, that would be enough along with the chapter wise PYQ। बाकी इस समय जो चैप्टर वाइज PYQ है वो बेस्ट है, और एडवांस्ड के भी कुछ अच्छे क्वेश्चंस आप कर लीजिएगा ताकि आपका प्रिपरेशन लेवल अच्छा रहे, क्योंकि देखो अच्छे लेवल के क्वेश्चंस करके ही काम चलता है। और केमिस्ट्री में खासतौर पे इनऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एनसीईआरटी को भैया बिल्कुल ढंग से कर लेना यार। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में तो रिवीजन के लिए बहुत अच्छा है, और इनऑर्गेनिक में तो लाइन टू लाइन क्वेश्चंस उससे आते हैं। अगली बात अगर हम करें मॉक टेस्ट, यार देखो मॉक टेस्ट अब नहीं दोगे तो कब दोगे? आप जानना चाह रहे होगे कि कितने मॉक टेस्ट मिनिमम दे। मैं बोलूंगा at least four to five mock test minimum आपको देने चाहिए, बिल्कुल एग्जाम लाइक एटमॉस्फेयर में देने चाहिए। और उसके अलावा अगर मैं आपको बताता हूँ तो आप मैक्सिमम आठ से दस दें, बहुत ज़्यादा मॉक टेस्ट ना दें। कुछ स्टूडेंट बिल्कुल ही mock test mock test mock test देते रहते हैं। लास्ट में आप फिर भी थोड़े मॉक टेस्ट की फ्रीक्वेंसी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि एनालिसिस भी करना पड़ता है ना यार, मतलब उतने मॉक टेस्ट दें जितने आप एनालाइज कर पाए, ठीक है, वो आपका मैक्सिमम लिमिट है, है ना, but minimum four to five mock test आपको देने ही हैं। अब ये सब करने के बाद जो चैप्टर्स आपके स्ट्रांग है, याद रखिए, if you focus on your strengths, your strengths will magnify, if you focus on your weakness, your weakness will magnify. तो अब जैसे ही सिलेबस कंप्लीशन आप कर लेते हो टेन फिफ्टीन डेज में, जितना भी आपको करना है, then focus on your strengths only, और उनका आप माइंड मैप बना लीजिएगा, माइंड में ट्री टाइप से बना लीजिएगा, ठीक है। और वो ट्री कैसे बनाओगे? सिंपल, शॉर्ट नोट्स को आपको दिमाग में आंखें बंद करके मेमोराइज करना है, समझ रहे हो? तो जो शॉर्ट नोट्स बनाए हैं, एक एक फॉर्मूला, एक एक फंडा जो है कैसे अप्लाई करोगे, वो दिमाग में उतर जाना चाहिए, ताकि एग्जाम जब होगा तो एग्जाम में खट से आपने अपने ब्रेन में एकदम से खट से वो सामने आ जाएगा आपके। तो you have to empower your brain by using the concept of mind map. Okay dear students, अच्छा एक बात बताओ, आप सबकी प्रिपरेशन चल कैसी रही है इस समय? क्या कोई परेशानी आप फेस कर रहे हो? अगर कोई परेशानी फेस कर रहे हो तो ATP star Kota team आपके साथ है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना अगर जो भी परेशानी आप फेस कर रहे हो, जितना हो सकेगा I will be able to reply as well as make a video on the comment having maximum number of likes. तो कमेंट ज़रूर करिएगा, और ये वीडियो आपको अगर हेल्पफुल लगा तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए अभी के अभी। And guys, you can join RBC 3.0 batch as well. It can really help you in improving your rank and achieving your dream. Link is given in the description, and uh, you can use this WhatsApp number to inquire. Bye-bye, take care and keep preparing well.